नमस्कार, मैं रितिका, आप देख रहे हैं the pamphlet. 2024 में होने जा रहे Lok Sabha चुनाव से पहले रणनीति पर चर्चा करने के लिए मंगलवार को 26 विपक्षी दलों की Bengaluru में बैठक हुई। इन सबका लक्ष्य किसी भी तरह से भाजपा की सरकार बनाने से रोकने का है। मोदी लहर रोकने के लिए कुछ दिन पहले विपक्षी दल पटना में मिले थे, एकत्रित हुए थे। इस बैठक की खास बात यह थी कि यहाँ लगभग हर नेता स्पेशल चार्टर्ड प्लेन से ज़मीन पर उतरा था। ऐसे शायद ही पटना के इतिहास में कभी हुआ हो जब महंगे खर्च पर लग्जरी सुविधा देने वाले चार्टर्ड प्लेन पटना में एक दिन में एक साथ उतरे हों। इस बैठक के लिए पटना में जितने भी विपक्षी नेता आए, चाहे वो सत्ता में हो या सत्ता में ना हो, सबके सब कॉर्पोरेट जेट से आए। हमने तब भी इस बात को सामने रखा था कि क्या मोदी लहर रोकने के लिए चार्टर्ड प्लेन ही अब विपक्ष के पास आखिरी रास्ता बाकी है। अक्सर आपने इन्हीं राजनीतिक दलों को बिजनेसमैन यानी कि पूंजीपतियों को गाली देते हुए सुना या देखा होगा। उस वक्त ये सभी तथ्य किनारे कर दिए जाते हैं कि यही बिजनेसमैन देश भर में करोड़ों लोगों को रोजगार भी देते हैं, लेकिन फिर यही विपक्षी पार्टियां इन्हीं उद्योगपतियों से आलिंगन करना क्यों पसंद करती हैं? प्रधानमंत्री की सुरक्षा के लिए अगर नया विमान भी लाया जाए तो रोना धोना मचाने वाले ये नेता अपने लिए प्राइवेट जेट ही क्यों पसंद करते हैं? सबसे नया उदाहरण Bengaluru में विपक्षी नेताओं के जमावड़े का है, जहां ज्यादातर नेता अलग-अलग बिजनेस घरानों के जेट से विपक्षी एकता को मजबूत करने और देश से पूंजीवाद को खत्म करने के लिए पहुंच चुके हैं। दिन भर अडानी अंबानी करने वाली पार्टी कांग्रेस के नेता राहुल गांधी, सोनिया गांधी और पार्टी अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे जिस एयरप्लेन में से Bengaluru पहुंचे हैं वह हिंदुजा ग्रुप का है। हिंदुजा ग्रुप अशोक लेलैंड जैसे कंपनियों का मालिक है। हिंदुजा ग्रुप का नाम मिस्टर क्लीन वाले बोफर्स घोटाले में भी आ चुका है। वहीं दूसरी ओर कभी ढीली शर्ट पहनकर और वैगनार कार चलाकर खुद को आम आदमी दिखाने वाले अरविंद केजरीवाल भी अब जेट के शौकीन हो गए हैं। दिल्ली ऑर्डिनेंस पर डील पक्की होने के बाद Bengaluru जाने के लिए अरविंद केजरीवाल और पंजाब के मुख्यमंत्री भगवंत मान द ओबरॉयज ग्रुप के जेट की सेवाएं ले रहे हैं। वहीं हाल ही में महाराष्ट्र की राजनीति में चाणक्य की पदवी खो चुके शरद पवार अनिल अंबानी के बेटे के जेट में से Bengaluru पहुंचे। जब सभी नेता प्राइवेट जेट का इस्तेमाल कर ही रहे थे तो भला बिहार के मुख्यमंत्री nitish kumar और चारा घोटाले में जमानत पर चल रहे लालू यादव और उनके पुत्र तेजस्वी यादव भला कैसे पीछे रहते। भले ही खुद के राज्य में जंगल राज छाया हो, विपक्ष के कार्यकर्ताओं की सड़क पर लाठीचार्ज के बहाने हत्या की जा रही हो, लेकिन चलना तो जेट से ही है। nitish kumar, लालू यादव और तेजस्वी यादव ने Bengaluru पहुंचने के लिए क्लब वन एयर के डसॉल्ट फैल्कन 2000 जेट का उपयोग किया।
एक अनुमान के मुताबिक इस जेट का एक घंटे का किराया कुछ साढ़े तीन लाख से चार लाख रुपए के बीच का होता है। विपक्ष ने शायद मन ये बना लिया है कि उन्हें आने वाले Lok Sabha चुनाव में सत्ता का सुख मिले या ना मिले, लेकिन इसके लिए वो अपना वर्तमान का जो सुख है उसको कुर्बान नहीं करना चाहते हैं। वैसे भी विपक्षी एकता का एक ये सीन है कि चले तो चांद तक वरना शाम तक। एक बार के लिए इंसान चाइनीज सामान पर गारंटी दे सकता है, लेकिन विपक्षियों की एकता की कोई गारंटी नहीं है। देखते रहिए the pamphlet.